प्रश्न पाँच का एच, निम्नलिखित का गुणनखंड ज्ञात करें। प्रश्न है चार एक्स का घात चार प्लस तीन एक्स स्क्वायर प्लस नौ। तो इसको हम लिख सकते हैं चार एक्स का घात चार को हम लिख सकते हैं दो एक्स, तो चार एक्स का घात चार को हम लिख सकते हैं दो एक्स स्क्वायर और पूरा पे घात दो, इस तरह हम लिख सकते हैं। देखिए दो का वर्ग क्या होगा चार, और एक्स स्क्वायर का स्क्वायर क्या हो जाएगा एक्स का घात चार, क्योंकि दो गुना दो क्या होता है चार, तो दो का वर्ग चार हो जाएगा और एक्स स्क्वायर का स्क्वायर हो जाएगा एक्स का घात चार। तो चार एक्स का घात चार को हम लिख सकते हैं दो एक्स स्क्वायर का स्क्वायर, ठीक है, प्लस तीन एक्स स्क्वायर को हम लिख सकते हैं बारह एक्स स्क्वायर माइनस नौ एक्स स्क्वायर। तीन एक्स स्क्वायर को हम क्या लिख सकते हैं बारह एक्स स्क्वायर माइनस नौ एक्स स्क्वायर, ठीक है। बारह में से नौ घटाएंगे तो क्या आएगा तीन आएगा, तो तीन एक्स स्क्वायर को हम इस तरह लिख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, यानी बारह एक्स स्क्वायर माइनस नौ एक्स स्क्वायर हम इसको लिख सकते हैं, क्योंकि बारह में से नौ घटाने पे क्या आता है तीन, तो बारह एक्स स्क्वायर माइनस नौ एक्स स्क्वायर हो जाएगा तीन एक्स स्क्वायर प्लस नौ, नौ को हम लिख सकते हैं तीन का वर्ग, देखिए नौ को हम क्या लिख सकते हैं तीन का वर्ग, यानी तीन तिहाई नौ होता है। तो अब हम इसको लिख लेंगे दो एक्स स्क्वायर का स्क्वायर, दो एक्स स्क्वायर का स्क्वायर प्लस बारह एक्स स्क्वायर प्लस तीन का वर्ग माइनस नौ एक्स स्क्वायर, इस तरह हम लिख सकते हैं। और इसको हम मंझला कोष्टक में लिख लेंगे। क्यों लिखेंगे, क्योंकि A square plus two A B plus B square के सूत्र पे इसको हम इसको बैठाना है, ठीक है। A square plus two A B plus B square के सूत्र पे, यानी ए प्लस बी का होल स्क्वायर के सूत्र पे हम इसको बैठा लेंगे। तो अब हम लिख लेंगे, देखिए तो बारह एक्स स्क्वायर प्लस बारह एक्स स्क्वायर यहाँ पे था, इसको यहीं पे रहने दिए, बस तीन स्क्वायर को यहाँ पे लेके आ गए हैं और माइनस नौ एक्स स्क्वायर को इधर लिख लिए हैं, ठीक है। और ये तीनों को कोष्टक में कर लेंगे, यानी मंझला कोष्टक में, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। अब लिख लेंगे दो एक्स स्क्वायर का स्क्वायर प्लस बारह एक्स स्क्वायर को हम लिख सकते हैं दो गुना दो एक्स स्क्वायर गुना तीन, देखिए तीन दूना छः, छः दूना बारह एक्स स्क्वायर हो जाएगा। बारह एक्स स्क्वायर को हम इस तरह लिख सकते हैं, प्लस तीन का स्क्वायर माइनस नौ एक्स का स्क्वायर, इस तरह हम इसको लिख सकते हैं। तो बारह एक्स स्क्वायर को हम इस तरह तोड़ दिए हैं two into A into B में, यानी दो दूना चार, चार तिया बारह और एक्स स्क्वायर, यानी बारह एक्स स्क्वायर देखिए गुना करने पे आ रहा है। बिंदु का मतलब क्या है, गुना है, ये तीनों गुना में है। तो देखिए A square plus two A B plus B square के सूत्र पे आ गया है। तो ए के जगह पे है दो एक्स स्क्वायर और बी के जगह पे है तीन। तो देखिए ए स्क्वायर, ए के जगह पे है दो एक्स स्क्वायर, तो ए स्क्वायर प्लस दो ए बी यानी two A B, A square plus two into A into B, B के जगह पे तीन है प्लस बी स्क्वायर। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर होता है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर क्या होता है, A square plus two A B plus B square, A square plus two A B plus B square. तो देखिए ए स्क्वायर, तो ए के जगह पे दो एक्स स्क्वायर है, तो A square plus two A B, देखिए two A B, two into A into B plus B square, तो A square plus two A B plus B square बराबर क्या लिख लेंगे, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे A plus B, A plus B, A के जगह पे दो एक्स स्क्वायर है, बी के जगह पे तीन है, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर इस तरह लिख लेंगे। ये तीनों के बदले A square plus two A B plus B square बराबर ए प्लस बी का होल स्क्वायर। अब ये माइनस का चिन्ह हम यहाँ पे देंगे, ठीक है। उसके बाद नौ, नौ किसका वर्ग है, तीन का, तो नौ एक्स स्क्वायर को हम लिख सकते हैं तीन एक्स का होल स्क्वायर। नौ का वर्गमूल होगा तीन, तो नौ एक्स स्क्वायर को हम क्या लिख सकते हैं, तीन एक्स का होल स्क्वायर। तो A square minus B square के सूत्र पे देखिए आ गया है A square minus B square, तो A square minus B square बराबर क्या होता है, तो A square minus B square बराबर होता है ए माइनस बी गुना ए प्लस बी। तो देखिए ए स्क्वायर, ए के जगह पे है दो एक्स स्क्वायर प्लस तीन, तो ए स्क्वायर माइनस, ये माइनस देखिए यहाँ पे है बी स्क्वायर, बी के जगह पे है तीन एक्स, तो A square minus B square बराबर ए माइनस बी गुना ए प्लस बी। तो इसको हम लिख लेंगे A square minus B square बराबर ए ए माइनस बी यानी दो एक्स स्क्वायर प्लस तीन माइनस तीन एक्स गुना दो एक्स स्क्वायर प्लस तीन प्लस तीन एक्स, ये हो जाएगा इसका गुणनखंड। तो देखिए A square minus B square बराबर ए माइनस बी, देखिए ए के जगह पे है दो एक्स स्क्वायर प्लस तीन, तो ए माइनस बी गुना A plus B, A plus B, ठीक है। तो इसका गुणनखंड आ चुका है दो एक्स स्क्वायर प्लस तीन माइनस तीन एक्स गुना दो एक्स स्क्वायर प्लस तीन प्लस तीन एक्स। तो इस तरह से प्रश्न पाँच का एच हल करेंगे।